नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 25 सितंबर, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में ANM पदों पर आवेदन प्रक्रिया पुनः हुई शुरू। जमीन की फर्जीवाड़े पर रोक लगाने के लिए सरकार ने उठाया बड़ा कदम। प्राइमरी शिक्षक बहाली पर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे शिक्षक अभ्यर्थी। आज कैबिनेट की बैठक में CMNitishKumar ले सकते हैं कोई बड़ा फैसला। भारत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे वनडे मैच में शानदार जीत हासिल कर सीरीज पर किया कब्जा। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में ANM पदों पर आवेदन प्रक्रिया पुनः हुई शुरू। Bihar तकनीकी सेवा आयोग की ओर से पिछले वर्ष महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के दस हजार से ज्यादा पदों पर भर्ती निकाली गई थी। इस भर्ती के लिए अब BTSC की ओर से ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया 23 सितंबर से पुनः शुरू कर दी गई है। ऐसे उम्मीदवार जो पिछली बार इस भर्ती के लिए आवेदन नहीं कर सके थे, वे ऑफिशियल वेबसाइट btsc.bih.nic.in या परीक्षा.nic.in पर जाकर ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। वही आवेदन करने की अंतिम तारीख 10 अक्टूबर तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थी को कम से कम 10वीं पास होना अनिवार्य है और साथ ही ऑक्सिलियरी नर्सिंग मिडवाइफरी में डिप्लोमा होना भी आवश्यक है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अभ्यर्थी जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे पादरी की हवेली के बारे में। पादरी की हवेली, जिसे सेंट मैरी चर्च के नाम से भी जाना जाता है, patna का सबसे पुराना चर्च है और वास्तव में Bihar का, जबकि चर्च को पहली बार 1713 में बनाया गया था। आज हम जो संरचना देखते हैं उसे 1772 में वेनिस के वास्तुकार तिरेटो द्वारा डिजाइन किया गया था। यह चर्च 1763 में नवाब मीर कासिम और अठारह सौ सत्तावन में आजादी की पहली लड़ाई के दौरान सहित कई हमलों को झेल चुका है। यद्यपि गोथिक इमारत में कई आधुनिक स्पर्श हैं, यह काफी हद तक अच्छी तरह से संरक्षित है और इतिहास और विरासत स्मारकों में रुचि रखने वालों को अवश्य जाना चाहिए। पहले मंगल टैंक के रूप में जाना जाता था। झील अठारह सौ छप्पन पचहत्तर में बनाई गई थी। झील की खुदाई के दौरान ईंट की एक पुरानी दीवार मिली, जिसे प्राचीन शहर पाटलिपुत्र के खंडहर माना जाता है। नए साल के दिन यहाँ एक मेला आयोजित किया जाता है, जिसमें लगभग दस हजार सुख साधक आते हैं। KK Pathak ने अधिकारियों की बनाई टीम। इन दिनों Bihar में शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak की ओर से कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिसका अब असर भी देखने को मिलने लगा है। वहीं अब एक बार फिर उन्होंने एक नया फरमान जारी करते हुए यह निर्देश दिया है कि अब Bihar के वित्त रहित कॉलेजों का निरीक्षण किया जाएगा। बता दें कि इसके लिए सभी पदाधिकारी को जिला आवंटित कर दिया गया है और साथ ही यह आदेश दिया गया है कि वह वित्त रहित कॉलेजों का निरीक्षण कर और उस पर एक रिपोर्ट तैयार कर उस रिपोर्ट के आधार पर एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार करेंगे, जिसे 30 सितंबर को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के सामने दिखाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी जिलों के लिए अलग अलग अधिकारियों को जिम्मेदारी दी गई है, जिसमें से बैद्यनाथ प्रसाद सचिव को muzaffarpur जिला आवंटित किया गया है, तो वहीं बी कार्तिकेय धनजी को lakhisarai और सतीश चंद्र झा विशेष सचिव को samastipur जिला आवंटित किया गया है।
आज cabinet की बैठक में नीतीश कुमार ले सकते हैं कोई बड़ा फैसला। आज यानी कि सोमवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा cabinet की बैठक आयोजित की जाने वाली है। बता दें कि यह बैठक मंगलवार को आयोजित की जाती है, लेकिन इस बार यह बैठक सोमवार यानी कि आज ही आयोजित की जा रही है। दरअसल मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव patna में नहीं रहेंगे। यही कारण है कि यह बैठक आज यानी कि सोमवार को होने वाली है। वहीं आज की इस cabinet बैठक को लेकर यह चर्चा तेज है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं, जिसमें नियोजित शिक्षकों को सरकारी शिक्षक बनने का फैसला भी शामिल हो सकता है। मालूम हो कि सीएम नीतीश ने पिछली बैठक में कुल 45 एजेंडों पर मुहर लगाई थी, जिसमें से कई बड़े फैसले शामिल थे। वहीं अब देखना यह है कि मुख्यमंत्री आज की cabinet की बैठक में क्या महत्वपूर्ण फैसला लेते हैं। अब Bihar में घर घर होगा ट्रांसजेंडरों का सर्वे। अब Bihar के घर घर में ट्रांसजेंडर का सर्वे किया जाएगा। दरअसल उसको लेकर समाज कल्याण निदेशालय के निदेशक प्रशांत कुमार के द्वारा सभी सहायक निदेशक को निर्देश दिया गया है कि वह राज्य में पंचायत व वार्डों में गृह भ्रमण करके ट्रांसजेंडर व्यक्तियों का सर्वे करे और एक रिपोर्ट तैयार करे ताकि इनकी पहचान कर इन्हें शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, कौशल विकास, स्वरोजगार, सार्वजनिक या निजी कार्यक्रम में काम करने का अवसर दिया जा सके। इसके अलावा यह भी निगरानी की जाए कि जिले में पूर्व से काम करने वाले ट्रांसजेंडरों को काम करने के दौरान कोई परेशानी न हो और उनके साथ कोई भेदभाव न किया जाए। इसके साथ ही उन्हें सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने में भी मदद करें। उन्होंने कहा कि door-to-door survey कर रिपोर्ट तैयार करें और उसे यथाशीघ्र निदेशालय को उपलब्ध कराएं। राज्य सरकार के पास वर्ष 2011 में हुए आम जनगणना के अनुरूप उनकी रिपोर्ट प्राप्त है, परंतु वह अनौपचारिक है और साथ ही 11 वर्ष पुराना है, जिससे कि यह जानकारी अब सामने नहीं आ पा रही है कि वर्तमान में पूरे प्रदेश में कुल कितने ट्रांसजेंडर हैं। अब बिना helmet के नहीं चलेगी bike. Bihar में इस तकनीक को मिलेगा बढ़ावा। Bihar में बिना helmet लगाए bike स्टार्ट नहीं वाली तकनीक को परिवहन विभाग द्वारा बढ़ावा देने का फैसला लिया गया है। इस तकनीक को बढ़ावा देने के लिए बैंक के माध्यम से फंड की व्यवस्था की जाएगी। इसके अलावा राज्य सरकार के स्टार्टअप फंड से भी सहायता उपलब्ध करवाई जाएगी। अभी हाल ही में कंकड़बाग कॉलोनी चिरैया टांड स्थित स्मार्ट helmet स्टार्टअप नाम से खुद का स्टार्टअप शुरू करने वाले राजा कुमार केशरी के कार्यालय परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल जिला परिवहन पदाधिकारी एवं एमवीआई के साथ पहुंचे थे, जहां स्मार्ट helmet का लाइव डेमो लिया गया। इस दौरान परिवहन सचिव बिना helmet लगाए bike स्टार्ट नहीं होने के विभिन्न तकनीकी पहलुओं से भी अवगत हुए। वहीं संजय कुमार अग्रवाल जो परिवहन सचिव है, उन्होंने बताया कि युवाओं द्वारा बनाया गया स्मार्ट helmet एक अच्छी टेक्नोलॉजी है। इस टेक्नोलॉजी को कैसे सेफ यूज किया जा सके उसे देखने के लिए तकनीकी पदाधिकारियों के साथ आए थे। helmet नहीं लगाने से अगर bike स्टार्ट नहीं होती है तो यह बड़ी बात है। इंटर मैट्रिक को मासिक परीक्षा में हुआ बदलाव। इंटर और मैट्रिक की मासिक परीक्षा के समय में Bihar विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से बदलाव किया गया है। बता दें कि आज यानी 25 सितंबर से 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं की मासिक परीक्षा Bihar बोर्ड की तरफ से शुरू हो रही है। यदि परीक्षा कार्यक्रम की बात करें तो प्रथम पाली में साढ़े नौ बजे से ग्यारह बजे तक और दूसरी पाली में साढ़े ग्यारह से एक बजे तक नौवीं और दसवीं की परीक्षा आयोजित होगी। परीक्षा सत्ताईस सितंबर तक चलेगी। वहीं ग्यारहवीं और बारहवीं की प्रथम पाली की परीक्षा एक तेईस बजे से तीन बजे तक और दूसरे पाली की परीक्षा तीन तीस से पांच बजे तक आयोजित होगी। यह परीक्षा चार अक्टूबर तक चलेगी।
जमीन की फर्जीवाड़े पर रोक लगाने के लिए सरकार ने उठाया बड़ा कदम। अंचल कार्यालय के द्वारा एक विशेष अभियान की शुरुआत की गई है, जिससे कि भूमि विवाद पर अंकुश लगाया जा सके और साथ ही सरकार को ससमय राजस्व की प्राप्ति हो सके। बता दें कि अभियान के तहत अब न तो कोई भूस्वामी के जमीन की फर्जी तरीके से रजिस्ट्री करा सकता है और न ही फर्जी तरीके से आपकी जमाबंदी से रसीद कटवा सकता है। दरअसल राजस्व विभाग अब सभी रैयत की जमाबंदी को आधार कार्ड से लिंक करा रहा है, जिसके बाद जमीन से संबंधित होने वाले कई तरह के फर्जीवाड़े को रोका जा सकेगा। इस काम को करने के लिए विभाग की ओर से संबंधित अधिकारियों को निर्देश दे दिया गया है। बता दें कि जमाबंदी रैयत को अपने मालगुजारी रसीद और आधार कार्ड की छाया प्रति के साथ साथ उन्हें अपना मोबाइल नंबर भी हल्का कर्मचारी को उपलब्ध कराना होगा। इस संबंध में सीआई विपिन बिहारी शुक्ला के द्वारा बताया गया है कि सभी कर्मचारियों को विभाग की ओर से निर्देश दे दिया गया है और वह जल्द से जल्द आधार कार्ड और मोबाइल नंबर से रैयत की जमीन को लिंक करे ताकि रैयत को कई प्रकार के फायदे मिल सके और फर्जीवाड़े पर भी नकेल कसा जा सके। साइबर अपराध से जुड़ी शिकायत सुनने में Bihar देश के शीर्ष राज्यों में। साइबर अपराध से जुड़े मामलों की शिकायत सुनने या रिस्पांस करने में Bihar देश के अन्य राज्यों से अव्वल है। बता दें कि इस बात का खुलासा अपराध पोर्टल पर जारी आंकड़ों से किया गया है, जिसमें दिसंबर 2022 से अप्रैल 2022 तक के आंकड़े उपलब्ध हैं। वहीं इस पोर्टल पर Bihar के दो महीना का आंकड़ा है, क्योंकि यहाँ हेल्पलाइन नंबर फरवरी 2023 से शुरू की गई है। लेकिन इस आंकड़े के अनुसार पूरे देश में कुल चौंतीस दशमलव तीन चार लाख शिकायतें दर्ज की गई है, जिसमें से सबसे ज्यादा शिकायतें उत्तर प्रदेश से पाँच दशमलव आठ पाँच लाख आई, तो वहीं दूसरे नंबर पर राजस्थान से करीब पाँच दशमलव आठ नौ लाख और तीसरे नंबर पर Bihar से दो दशमलव आठ तीन लाख शिकायत आई है। परंतु इन कॉल का जवाब देने में Bihar शीर्ष स्थान पर रहा है। इस मामले में आर्थिक अपराध इकाई के एडीजी नैयर हसनैन खान के द्वारा कहा गया है कि Bihar में कॉल प्राप्त करने का औसत सौ फीसदी है। शिकायतों की संख्या में बढ़ोतरी होने के कारण फोन लाइनों की संख्या भी बढ़कर तीस कर दी गई है। उन्होंने बताया कि अट्ठाईस अगस्त तक Bihar में चार लाख से अधिक कॉल आए हैं, जिसके आधार पर बीस हजार नौ सौ सोलह शिकायतें दर्ज की गई हैं और पीड़ितों से लिए गए अठारह करोड़ रुपए से अधिक होल्ड कराए गए हैं और फिलहाल इन राशि को लौटाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उन्होंने बताया कि अब तक करीब दो करोड़ रुपए लोगों के खातों में लौटाए जा चुके हैं। राज्य के कई जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी। Bihar में पिछले कुछ दिनों से हो रही लगातार बारिश की वजह से तापमान में गिरावट देखी जा रही है। बता दें कि मौसम विभाग के द्वारा अगले 24 घंटे तक बारिश को लेकर Bihar के कई जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। विभाग की माने तो निम्न दबाव और चक्रवातीय परिसंचरण का क्षेत्र बनने के कारण प्रदेश में इतनी बारिश हो रही है। ऐसे में अगर हम आज यानी कि पच्चीस सितंबर के मौसम को लेकर बात करें तो आईएमडी Bihar के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के उत्तर मध्य और उत्तर पूर्व जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। इसके अलावा purnea, kishanganj, supaul और अररिया जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है। बता दें कि इन जिलों को लेकर विभाग की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं कल यानी कि छब्बीस सितंबर के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग की ओर से कल को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। वहीं इस तरह की स्थिति राज्य में अट्ठाईस सितंबर तक बने रहने की बात कही गई है।
पैक्सों की सुदृढ़ निगरानी के लिए ऑडिट ऐप की ली जाएगी मदद। राज्य में मौजूद सभी आठ हजार चार सौ तिरसठ पैक्सों की सुदृढ़ निगरानी के लिए ऑडिट ऐप की मदद ली जाएगी। इस ऐप को सहकारिता विभाग द्वारा तैयार किया गया है। इस ऐप की सहायता से मुख्यालय स्तर से पैक्सों में वित्तीय प्रबंधन की निगरानी की जा सकेगी। साथ ही ऐप के माध्यम से हर वर्ष पैक्स के ऑडिट रिपोर्ट की जानकारी भी ली जा सकेगी। बता दें कि इन सभी पैक्सों को प्रभावी ढंग से अक्टूबर महीने से जोड़ दिया जाएगा। इसके अलावा को ऑपरेटिव कोर्ट को इंफॉर्मेशन सिस्टम ऐप को सहकारिता विभाग द्वारा तैयार किया गया है। इसकी मदद से न्यायिक मामलों की सूचनाएं जो पैक्सों से जुड़े हैं वे भी अपडेट मिलेंगे। प्राइमरी शिक्षक बहाली पर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे शिक्षक अभ्यर्थी। शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा सुप्रीम कोर्ट में रीट याचिका दायर की गई है। इसकी सबसे बड़ी वजह है कि बीएड अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी करने के साथ ही बहाली में शामिल करने को लेकर Bihar लोक सेवा आयोग की तरफ से प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में आने वाली समस्या। बता दें कि प्राथमिक शिक्षक बहाली में नोटिफिकेशन के अनुसार ही बीएड को शामिल करने को लेकर बीएड अभ्यर्थियों द्वारा रीट याचिका दायर की गई है। मालूम हो कि तीन दशमलव नौ शून्य लाख बीएड योग्यताधारी शिक्षक अभ्यर्थी बीपीएससी के द्वारा आयोजित की गई शिक्षक भर्ती परीक्षा में प्राइमरी के लिए शामिल हुए थे, जहां बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने प्राइमरी शिक्षक के पद पर बीपीएससी के नोटिफिकेशन के अनुसार ही आवेदन किया था। फिर इन अभ्यर्थियों की परीक्षा ली गई, लेकिन अब रिजल्ट जारी करने के साथ ही बहाली में भी शामिल करने को लेकर परेशानी देखी जा रही है। इस दिन से खुल रहा patna का तारामंडल टू डी व थ्री डी शो। Bihar में मौजूद patna का सबसे पुराना इंदिरा गांधी विज्ञान तारामंडल 21 नवंबर से आम लोगों के लिए खोल दिए जाएंगे। इस बात की जानकारी विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं तकनीकी शिक्षा मंत्री सुमंत कुमार सिंह द्वारा दी गई है। बता दें कि अभी हाल में ही इन्होंने तारामंडल में चल रहे कार्यों का औचक निरीक्षण किया, साथ ही इंजीनियरों को तेजी से काम निपटाने के निर्देश भी दिए। साथ ही उन्होंने निर्देश देते हुए कहा कि patna का तारामंडल काफी पुराना है, इसे मजबूत और आकर्षक बनाने के साथ ही तय समय सीमा के अंदर पूर्ण रूप करे। बता दें कि एक साथ दो सौ लोग तारामंडल के मुख्य कक्ष में बैठकर टू डी और थ्री डी शो का लुत्फ ले सकेंगे। खेसारी लाल यादव ने लाइव आकर दिया भगवान राम और कृष्ण का उदाहरण। भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर लाइव आकर यह जानकारी दी गई है कि वह पिछले 15 से 20 दिनों से काफी परेशान हैं। दरअसल उन्होंने लाइव आकर कहा कि वह अब घबराएंगे नहीं, बल्कि स्थिति का डटकर सामना करेंगे। उन्होंने कहा कि भगवान कृष्ण की तरह बर्दाश्त करना सीखिए और भगवान राम को गद्दी व बल मिलने के बावजूद उन्हें वनवास पर जाना पड़ा। चौदह साल बाद वापस लौटे तभी मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाएं। जिंदगी का नाम ही प्रॉब्लम है, जब तक यह नहीं होगा तब तक जीवन का कोई मायने नहीं। उन्होंने कहा कि समस्या से लड़कर ही इंसान आगे बढ़ता है। सूर्य जब चमकता है तो बादल उसे घेरने की कोशिश करता है, लेकिन इससे वह चमकना नहीं छोड़ता। इन सभी चीजों से हमें सीख लेनी चाहिए। वहीं इसके अलावा खेसारी लाल यादव ने अपनी आने वाले फिल्म का भी प्रचार किया। Bihar Police कांस्टेबल भर्ती परीक्षा केंद्र नाम में बदलाव को लेकर नोटिस जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने Bihar Police कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में भाग लेने के लिए आवेदन किया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि केंद्रीय चयन परिषद Bihar कांस्टेबल भर्ती के द्वारा Bihar Police कांस्टेबल भर्ती परीक्षा केंद्र नाम में बदलाव को लेकर एक अहम नोटिस जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत यह बताया गया है कि siwan जिला के अंतर्गत परीक्षा केंद्र कोड संख्या दो छह एक सात के सभी शिफ्ट के अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त परीक्षा केंद्र का नाम टाइपिंग त्रुटि के कारण डीबीएम पब्लिक स्कूल siwan के साथ पर डीएवी पब्लिक स्कूल siwan आठ चार एक दो दो छह siwan अंकित हो गया है।
ऐसे में स्पष्ट किया जाता है कि परीक्षा केंद्र कोड संख्या दो छह एक सात को D V M public school Siwan पढ़ा हुआ समझा जाए। यहाँ एक अक्टूबर, सात अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर को एग्जाम होना है। बाकी अन्य सभी निर्देश पहले जैसे रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सी एस बी सी के द्वारा इससे पहले भी दो अन्य परीक्षा केंद्र के नाम में परिवर्तन किए जा चुके हैं। ऐसे में अगर अभ्यर्थियों को कोई दुविधा या परेशानी होती है या इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करनी होती है तो वह शून्य छः एक दो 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 तीन तीन सात एक एक पर फोन कर संपर्क कर सकते हैं। बता दें कि परीक्षा दो दो पालियों में आयोजित की जाने वाली है, जिसमें से पहले पाली की परीक्षा सुबह दस बजे से दोपहर बारह बजे तक और दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर तीन बजे से शाम पाँच बजे तक आयोजित होने वाली है। अब ऑनलाइन ही ले सकेंगे भूमि दखल कब्जा प्रमाण पत्र। अब केवल ऑनलाइन ही Bihar के अंचल कार्यालयों से भूमि दखल कब्जा प्रमाण पत्र मिल सकेगा। भूमि दखल कब्जा प्रमाण पत्र केवल विशेष परिस्थिति में ही ऑनलाइन लिए जा सकेंगे, लेकिन इसकी समय सीमा भी तय हो चुकी है। हालांकि इन मामलों में भी ऑफलाइन कार्रवाई इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक ही की जाएगी। इस तारीख के बाद भूमि दखल कब्जा प्रमाण पत्र केवल ऑनलाइन ही दिया जा सकेगा। सभी समाहर्ताओं को पत्र के माध्यम से राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव जय सिंह द्वारा आदेश जारी किए जा चुके हैं। साथ ही समाहर्ताओं से कहा गया है कि वे अपने अपने जिले के सभी अंचल अधिकारियों को विभाग के आदेश का पालन करने के लिए अपने स्तर से निर्देश दें। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे लक्ष्मेश्वर सिंह के बारे में। लक्ष्मेश्वर सिंह का जन्म आज ही के दिन अठारह सौ अंठावन में हुआ था। यह दरभंगा के महाराजा मिथिला क्षेत्र के दरभंगा के जमींदार और प्रमुख जमींदार थे। लक्ष्मेश्वर सिंह को वायसराय की विधान परिषद के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया और उन्होंने उस निकाय की बहसों में अग्रणी भाग लिया। वह जूनागढ़ के दीवान हरिदास बिहारीदास देसाई के साथ ब्रिटिश सरकार द्वारा गठित अठारह सौ पंचानवे के रॉयल कमीशन ऑन ओपियम के सदस्य भी थे। अठारह सौ अंठानवे में वह और डब्ल्यू सी बनर्जी सार्वजनिक रूप से आलोचना करने वाले और भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ चौबीस ए और एक सौ तिरपन ए के दायरे के प्रस्तावित विस्तार के खिलाफ लड़ने वाले एकमात्र प्रमुख भारतीय थे, जिसका उद्देश्य समाचार रिपोर्टिंग में प्रेस की स्वतंत्रता को दबाना था। उन्होंने दरभंगा में आनंद बाग पैलेस का निर्माण किया और शहर के सचित्र कागजात में छिपे रेखाचित्रों के कारण इंग्लैंड में प्रसिद्ध हो गए। महान महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती के अवसर पर लक्ष्मेश्वर सिंह को भारतीय साम्राज्य के सबसे प्रतिष्ठित आदेश का नाइट कमांडर बनाया गया था। अठारह सौ सतासी में उन्हें नाइट ग्रैंड कमांडर के रूप में पदोन्नत किया गया था। ब्रिटिश गवर्नर ने लक्ष्मेश्वर सिंह की मूर्ति बनाने के लिए एडवर्ड ओन्सलो फोर्ड को नियुक्त किया। इसे कोलकाता के डलहौजी स्क्वायर पर स्थापित किया गया है। आरजेडी एमएलसी सुनील सिंह अपने इस पोस्ट को लेकर हैं खूब चर्चा में। आरजेडी एमएलसी सुनील सिंह इन दिनों अपनी एक फेसबुक पोस्ट को लेकर काफी चर्चा में बने हुए हैं। दरअसल उन्होंने अपने फेसबुक पोस्ट में लिखा है कि काफी अरसे उपरांत मैं बीती रात तेजस राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन से नई दिल्ली से patna का सफर कर रहा था। कानपुर स्थित मेरे किसी शुभचिंतक को यह जानकारी प्राप्त हुई कि मैं ट्रेन से ही नई दिल्ली से patna जा रहा हूं। अतः उन्होंने मुझे सौगात स्वरूप कानपुर सेंट्रल स्टेशन पर वहां का मशहूर ठग्गू का लड्डू गिफ्ट किया। इसके डब्बे पर ही लिखा हुआ था कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसे हमने ठगा नहीं। इस स्लोगन को पढ़ते ही मेरे मन में तरह तरह और भांति भांति की बातें उमड़ने और घुमड़ने लगी।
जो संभवतः Bihar के मौजूदा राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में बिल्कुल सटीक बैठता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजद एमएलसी सुनील सिंह लगातार अपने पोस्ट के जरिए Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधते रहते हैं। खुद लालू यादव के द्वारा भी सुनील सिंह को बयानबाजी बंद करने की सख्त चेतावनी दी गई थी। ऐसे में अब यह सवाल उठ रहा है कि वह अपने इस पोस्ट के माध्यम से किस पर निशाना साधना चाह रहे थे। सम्राट चौधरी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर कसा तंज। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात कार्यक्रम के बाद मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और राजद नीतीश कुमार को जो सपना दिखा रही है वह कभी सच नहीं होने वाली। नीतीश कुमार ने एनडीए को प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनने के लिए छोड़ा था, लेकिन इंडिया गठबंधन के लोग उन्हें पीएम उम्मीदवार मानने को तैयार ही नहीं है। बीजेपी Bihar सरकार के सामने संघर्ष कर रही है और इसके आगे सरकार झुक रही है। राज्य में जहरीली शराब से लोगों की मौत हुई तो बीजेपी ने उसे मामले में आंदोलन किया और सरकार को झुकना पड़ा। वहीं अति पिछड़ा आयोग बनाने के लिए भी बीजेपी ने आंदोलन किया और सरकार को झुकना पड़ा। राज्य में जातीय जनगणना के काम में भाजपा ने पूर्ण समर्थन किया था। ऐसे में अब जब जनगणना पूरी हो चुकी है तो बीजेपी जाति जनगणना की रिपोर्ट जारी करने के लिए मांग कर रही है, लेकिन Bihar सरकार ने अभी तक इस पर कोई रिपोर्ट जारी नहीं की है। उन्होंने कहा कि बीजेपी अब शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा देने की मांग कर रही है और इस मामले में भी राज्य सरकार को झुकना पड़ेगा। महिला आरक्षण बिल पर ललन सिंह ने केंद्र पर लगाया आरोप। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सांसद ललन सिंह के द्वारा महिला आरक्षण बिल को लेकर केंद्र की मोदी सरकार पर करारा हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि महिला आरक्षण बिल 2024 का चुनावी जुमला है। इस बार भाजपा महिलाओं को छलने का काम करना चाहती है। 2014 में इन्होंने देश के गरीबों को यह बोलकर छला था कि काला धन वापस लाएंगे और सबके खाते में पंद्रह से बीस लाख रुपए पहुंचाएंगे। उन्होंने कहा कि अगर मोदी सरकार की मंशा होती तो दो हजार इक्कीस में ही जाति आधारित जनगणना शुरू कर दी होती, लेकिन केंद्र सरकार की मंशा ठीक नहीं है। केंद्र ने तीन सौ चौंतीस ए का प्रावधान जो किया है वह अनिश्चित काल तक चलता रहेगा और 2024 में महिलाओं के लिए जुमलाबाजी करके उन्हें छलने का काम किया जाएगा। उन्हें महिला सशक्तिकरण से कोई मतलब नहीं है। सरकार को सिर्फ अपनी कुर्सी से मतलब है और कुर्सी बचाने के लिए कोई भी जुमलाबाजी कर सकते हैं। उन्होंने भाजपा पर चुनाव से पहले झुंझुना देने का आरोप लगाया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। वास्को डिगामा आखिरी बार वायसराय बनकर 1524 में भारत आए। दलाई लामा को 2006 में भारतीय नागरिकता देने की मांग हुई। भारतीय प्रवर्तन निदेशालय ने 2009 में लगभग 5000 करोड़ रुपए के हवाला नेटवर्क का भंडाफोड़ किया। भारत के पूर्व उप प्रधानमंत्री चौधरी देवी लाल का जन्म 1914 में हुआ। अर्थशास्त्री, समाजशास्त्री और महान चिंतक पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्म 1916 में हुआ। भारत के प्रसिद्ध रॉकेट वैज्ञानिक सतीश धवन का जन्म 1920 में हुआ। प्रसिद्ध अभिनेता एवं फिल्म निर्माता निर्देशक फिरोज खान का जन्म उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ। जानी मानी अभिनेत्री दिव्या दत्ता का जन्म उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ। भारत की प्रथम महिला चिकित्सक रुक्माबाई का निधन 1955 में हुआ। साहित्यकार एवं स्वतंत्रता सेनानी सुदर्शन सिंह चक्र का निधन उन्नीस सौ नवासी में हुआ। बंगाल के प्रमुख कांग्रेस नेता महात्मा गांधी जी के अनुयायी और स्वतंत्रता सेनानी प्रफुल्ल चंद्र सेन का निधन 1990 में हुआ। हिंदी के वरिष्ठ पत्रकार और साहित्यकार कन्हैया लाल नंदन का निधन 2010 में हुआ।
वायरल में आज हम बात करेंगे पैन इंडिया हेल्पलाइन नंबर के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे पैन इंडिया हेल्पलाइन नंबर के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार ने रक्त की आवश्यकता को पूरा करने के लिए पैन इंडिया हेल्पलाइन नंबर 104 ब्लड ऑन कॉल लॉन्च किया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा भ्रामक है, भारत सरकार ने ऐसी कोई सेवा शुरू नहीं की है। कुछ राज्यों में इस नंबर का प्रयोग विभिन्न हेल्पलाइन सेवा के लिए किया जाता है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे वनडे मैच में शानदार जीत हासिल कर सीरीज पर किया कब्जा। भारत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे वनडे मैच में शानदार जीत हासिल कर सीरीज पर किया कब्जा। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन वनडे मैचों की सीरीज का दूसरा मुकाबला बीते दिन खेला गया। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया के सामने रिकॉर्ड तोड़ 400 रन का लक्ष्य रखा। अय्यर ने लंबी चोट के बाद वापसी करते हुए शतक जड़ा। श्रेयस ने 90 गेंदों में 11 चौके और 3 छक्के लगाकर 105 रन बनाए। वहीं शुभमन गिल ने भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शतक ठोका। इस शतक के जरते ही गिल ने अपने नाम कई रिकॉर्ड दर्ज कर लिए। सूर्य कुमार यादव ने भी बल्ले से धमाल मचाते हुए अर्धशतक पूरा किया और महज सैंतीस गेंदों में ही बहत्तर रन कूट डाले। केएल राहुल ने भी अर्धशतक बनाया। इसके जवाब में ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम ने निन्यानवे रनों के अंतर से हार गई। गेंदबाजी में अश्विन, प्रसिद्ध कृष्णा और अजय जडेजा ने शानदार गेंदबाजी की। वहीं शानदार जीत के साथ भारत ने सीरीज पर कब्जा कर लिया। अब फेसबुक पर एक यूजर बना सकेगा अपने कई अकाउंट। फेसबुक पर अभी तक मल्टीपल पर्सनल प्रोफाइल फीचर मौजूद नहीं था, लेकिन हाल ही में फेसबुक के स्वामित्व वाली कंपनी मेटा ने फेसबुक के लिए multiple personal profile feature launch कर दिया है, जिसकी मदद से अब आप फेसबुक ऐप पर मल्टीपल प्रोफाइल बना सकते हैं और अपनी फीड को भी कस्टमाइज कर सकेंगे। इसके अलावा फेसबुक के इस फीचर से आए आसानी से पता कर सकेंगे कि आपने किसके साथ कंटेंट शेयर किया है। फेसबुक के मल्टीपल पर्सनल प्रोफाइल फीचर की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें अलग अलग प्रोफाइल के लिए आपको बार बार लॉग इन नहीं करना होगा। फेसबुक के अनुसार मल्टीपल प्रोफाइल फीचर के तहत आप एक बार में केवल चार प्रोफाइल बना सकेंगे और उनके बीच आसानी से स्विच कर सकेंगे। इसके लिए आपको बार बार लॉगिन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे पहले फेसबुक में दूसरी प्रोफाइल ओपन करने के लिए लॉगिन करना पड़ता था। फेसबुक का कहना है कि इस फीचर को ग्लोबली रोल आउट कर दिया गया है। यह फीचर कुछ यूजर्स को मिल गया है। आने वाले महीनों में यह सुविधा दुनिया भर के यूजर्स को मिल जाएगी। शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने वालों ने ये नहीं करवाया तो बंद हो जाएगा डीमैट अकाउंट। यदि आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको डीमैट अकाउंट की जरूरत पड़ती होगी। यदि आपके पास भी डीमैट अकाउंट है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि मार्केट रेगुलेटरी सेबी के मुताबिक डीमैट अकाउंट में नॉमिनेशन फाइल करने की जरूरत होती है। यदि आपने यह नहीं किया है तो सात दिनों में आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा, क्योंकि इसके लिए आखिरी तारीख तीस सितंबर 2023 तक है। इससे पहले भी कई बार नॉमिनी ऐड करने की डेडलाइन मार्केट रेगुलेटर सेबी की तरफ से जारी की जा चुकी है। यदि इस बार आपने नॉमिनेशन फाइल नहीं किया तो अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। फिर नॉमिनेशन का काम पूरा होने के बाद इसे दोबारा एक्टिवेट किया जा सकेगा।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में नैसकॉम ने किसे अपना चेयरपर्सन नियुक्त किया है? Option A Rajesh Nambiar, option B Sumit Antil, option C Sharad Kumar, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए राजेश नाम्बियार। अगला सवाल, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने ग्रेटर नोएडा में किसका उद्घाटन किया है? Option A Moto GP, option B international trade show, option C cricket stadium, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है option B international trade show. अगला सवाल, 2011 की जनगणना के आधार पर Bihar में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? Option A madhubani, option B Patna, option C Bhagalpur, option D sitamarhi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भागलपुर। अगला सवाल, Bihar से प्रकाशित होने वाले प्रथम हिंदी दैनिक समाचार पत्र का नाम क्या है? Option A Searchlight, option B Aryavart, option C Sarvahitaishi, option D Sada Yaag. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सर्वहितैषी। अगला सवाल, वह प्रथम मुगल बादशाह कौन था जिसने अपना राज्य अभिषेक Bihar की राजधानी patna में किया था? Option A Bahadur Shah, option B Farrukhsiyar, option C Mohammad Shah, option D Shahjahan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फर्रुखसियर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नीरज कुशवाहा, पंचम वर्मा, मोहम्मद जुबेर आलम, गोनर शर्मा, मनमोहन कुमार, प्रवीण यादव, पंकज कुमार दास, राजकिशोर महतो, नुन्नू गोलू कुमार, अर्जुन राम, मोहम्मद फहीम, प्रेमा कुमारी, प्रयाग सिंह, मंटू कुमार, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पिछले खेले गए वनडे सीरीज के दो मैचों में किस भारतीय खिलाड़ी का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।